की बक्तर बंद वाहन उड़ा दिये हमास के इस हमले में इसराइल का एक डिप्टी कमांडर समेट आठ इसराइली सैनिक मारे गए हमास के इस हमले के बाद इटली की पी-म जॉर्जा मैलोनी ने पी-म ने तन्याहू से साफ कहा है कि गाजा जंग में इसराइल बुरी तरह से फ इसराइली सैनिक की यही समझने की कोशिश में जुटे हैं कि लगभग तबाह हो चुका हमास उन पर हमले कैसे कर रहा है और इतने ज्यादा इसराइली सैनिक गाजा में क्यूं मारे जा रहे हैं रफा, खान योनस, दक्षणी घासा, जबालिया कैम के पास जिस तरह से हमास के लड़ाके चुन-चुन कर इसराइली सैनिकों को मार रहे हैं उसकी वज़े से प्रधान मंत्री नेतन्याहू की नींद उड़ गई है हमास के लड़ाकों का सबसे ताजा और भीशन हमला एक बार फिर से रफा में हुआ है जिसमें इसराइल के आठ सैनिक मौके पर ही मारे गए हैं हमास का ये हमला एतना घातक और भीशन था कि इसरेली सैनिकों को बचने का मौका तक नहीं मिला हैरानी की बात तो ये है कि मारे गए इसरेल के आठों सैनिक बक्तरबंद लडाको वहन नामेर में बैठे थे जो खतरनाक धमाकों को सहन कर सकता था लेकिन हमास ने इस बार इस तरह से हमला किया है इसरेल के सभी आर्ट सैनिक नामेर बखतरबंद लडाको वहन मिमारिक है रिपोर्ट्स के मुताबिक यह हमला कैसे हुआ इसे आप जरा अनिमेशन से समझ लीची रिपोर्ट्स के मुताबिक रफा में जिस वक्त आर्ट सैनिकों वाली इसरेली टुकडी हमास के ठेकाने पर कबजा करने जा रही थी उसी वक्त इमारतों के मलबे के पीछे छिपे हमास के लडाकों ने इसरेल के बखतरबंद लडाको वहन नामेर पर एंटी टैंक मिसाइल से बेहत बास से हमला किया एंटी टैंक मिसाइल ने जैसे पलक जपकते ही इसरेली बखतरबंद लड़ाको वाहन नामेर की धजियां उड़ा दे हमास के एंटी टैंक मिसाइल का धमाता इतना जबरदस्त और तेज था कि बखतरबंद वाहन में बैठे इसरेल के आठों सैनिक मारे गए इसरेल ये भी दाबा कर रहा है कि हमास ने एंटी टैंक मिसाइल के साथ-साथ घातक IAD धमाकों का भी इस्तिमाल किया है जिसकी बज़ा से नामेर बखतरबंद लड़ाको वाहन तबा हो गया और इसरेल के आर्ट सैनिक मारे सेरेन वसी मखमूद सगन मפקד पलूगा वशिवा मी लोगमाव नफलू लफनות बौकर במהलך התקפה על तल सुल्तन שबरफियाग लिशות הבוקर המוקדमות घाजा जग पर पुरी दुनिया की मिगा अठीकी है अमेरिका की बाइडन सेरकार बार बार प्लियम नेतन्याहू से कह रही है कि घाजा जग को अब रोक दो लेकिन नेतन्याहू ने कसम खाली है चाहे जो हो जाए इसरेल तब तक जग नहीं रोकेगा जब तक हमास का पूरी दरसे सपाया नहीं हो जाता है आठ सैनिकों के मारे जाने के बाद भी नेतन्याहू के आक्रामक देवर बने हुआ है लेकिन जिस तरह से पिछले सौ दिन में हमास के लड़ाकों ने इसरेली सेना पर हम्रे किये है उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है यहां तक कि G7 की मीटिंग के दौरान इटली की प्रधान मंत्री जौर्जया मेलोनी ने साफ कह दिया है कि इसरेल हमास के जाल में बुरी तरह से फस गया ऐसा लग रहा है जैसे इसरेल एक जाल में फस रहा है गाजा में हमास को इसे अलग थलग करना था इस्रेल के दोस्तों को इस्रेल को स्पष्ट मदद देने की जरूरत है उसकी सुरक्षा के लिए इस्रेल के साथ इटली है हम बिल्कुल यही कर रहे हैं पुलिटिन में फिलाल इतना ही